हे फ्रेंड्स वेलकम कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे एंड अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। आज की रीडिंग है हमारी कि आपकी love marriage Hogi या फिर arrange. यस आपने एकदम सही सुना, आप लोगों की love marriage Hogi या फिर arrange. और साथ ही में जो सबके मन में क्यूरियोसिटी रहती है कि आखिर मैरिज कब होगी, हम लोग वो चीज़ भी चेक करेंगे। लव होगी या arrange और आपकी कब होगी, ठीक है, किस ईयर हो सकती है, कौन से मंथ में हो सकती है। मैक्सिमम जो भी कार्ड्स मुझे बताएंगे मैं आपको बताऊंगी। तो हम ये चेक करने वाले हैं दो चीज़ें। आपको क्या करना है, ये चार ऑप्शंस हैं, चार कार्ड्स यहाँ पे हैं। जिस भी कार्ड की तरफ आप बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहे हो, पहले तीन बार आपको डीप ब्रीथ लेनी है एंड जो सा कार्ड आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है उसको चूज़ करना है। आप लोग एक से ज़्यादा कार्ड भी चूज़ कर सकते हो। रीडिंग हर रीडिंग की तरह Timeless है, जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी। जनरल है तो ज़रूरी नहीं है सबसे पूरी रेजोनेट करे, जनरल की तरह ही जनरल रीडिंग को लिया करें। अगर आपसे रेजोनेट करे तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर से करें। एंड आई होप आपने अपना कार्ड चूज़ कर लिया होगा। विदाउट वेस्टिंग मच टाइम चलते हैं और रीडिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कार्ड नंबर वन जिन्होंने चूज़ किया है ace of cups. So welcome guys, हम लोग चेक कर रहे हैं आपकी love marriage Hogi या फिर arrange. ओके, आपकी लव होगी या फिर arrange, प्लीज़ डिवाइन बताएं। जिन्होंने एस ऑफ कप्स चूज़ किया है उनके love marriage Hogi या फिर arrange. किंग ऑफ पेंटिकल्स और बॉटम में है हमारा टू ऑफ सोर्ड्स। अगर एक और कार्ड लें तो हमारे पास है नाइन ऑफ बैंड्स। फ्रेंड्स, आप लोगों की जो मैरिज के योग हैं यहाँ पर arrange मैरिज के ज़्यादा हैं, arrange मैरिज के योग ज़्यादा हैं जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ किया है। आप लोग मुझे दिखाई दे रहा है कि बहुत लविंग हो, बहुत केयरिंग हो, काफ़ी ऑनेस्ट हो और बहुत ज़्यादा इमोशनल हो, ऐसी भी वाइब्रेशंस यहाँ पर हैं। अक्सर रिश्तों में आप बहुत एफर्ट्स लगाते हो और आपको धोखा मिल जाता है, तो मोस्ट प्रोबेबली या तो आपकी प्यार वाली ज़िंदगी सक्सेसफुल नहीं रहेगी और आपको फाइनली arrange मैरिज करनी होगी, या फिर शुरू से ही हो सकता है आप में से कई लोग चाहते हो कि आपकी फैमिली आपका रिश्ता ढूंढे और आपकी love marriage हो और सॉरी arrange मैरिज हो। आ, हो सकता है आपके फादर की तरफ से या उनकी फैमिली की तरफ से आपके लिए कोई प्रपोजल आए और उनके साथ आपकी मैरिज हो। आपकी मैरिज बहुत अच्छे बिजनेसमैन या बिजनेस वुमन से हो सकती है, एक ऐसे पर्सन से हो सकती है जो फाइनेंशियल काफ़ी रिच होंगे, ठीक है, और इंडिपेंडेंट होंगे, काफ़ी इंट्यूटिव होंगे, काफ़ी हार्डवर्किंग होंगे, काफ़ी लॉयल और ट्रस्टवर्दी होंगे एंड लाइफ में काफ़ी वेल सेटल्ड होंगे, ठीक है? तो आपकी शादी किसी एक ऐसे पर्सन से हो सकती है। अब बात करते हैं उन लोगों की जो लोग किसी पर्सन से डील कर रहे हैं और love marriage ही करना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स, योग आपके लिए भी हैं, लेकिन ऐसे योग बनते हैं कि जिसमें काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल रहेगा। आपको काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ेगा बिकॉज आपके पर्सन ना मैरिज के लिए जल्दी से एक्शन लेंगे नहीं, ठीक है? तो बहुत एफर्ट्स लगाने के बाद और काफ़ी स्ट्रगल करने के बाद आपकी love marriage हो सकती है, लेकिन ईजिली नहीं होगी। तो ये थी रीडिंग फ्रेंड्स आपकी। अब हम चेक करेंगे टाइम फ्रेम कि आपकी मैरिज कब हो सकती है। ओम साई राम। आप लोगों की मैरिज कब हो सकती है? अगर आपसे रीडिंग रेजोनेट की हो तो please like share and comment जरूर करें। मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। और मैं आपको ये भी बता दूं फ्रेंड कि अगर आप किसी relationship में हो तो अराउंड नाइन वीक से आपके relationship में काफ़ी डिस्टर्बेंस चल रही होगी। ऐसा नहीं है कि आपकी उनके साथ शादी हो नहीं सकती, लेकिन वो एफर्ट्स लगाएं, इसके लिए आपको बहुत मेहनत करनी होगी। तो आपकी शादी के लिए टाइम फ्रेम निकालते हैं। Comparison, guilt, sharing and the fool. आपकी मैरिज फ्रेंड्स नेक्स्ट ईयर हो सकती है। जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं उससे नेक्स्ट ईयर आपकी वेडिंग हो सकती है। एंड अगर मंथ्स की बात की जाए तो मई में हो सकती है, जनवरी या फरवरी में हो सकती है, मार्च में हो सकती है, अक्टूबर या फिर दिसंबर में हो सकती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थी आपकी reading. Thank you so much for watching, take care. Welcome pile number two, जिन्होंने ये ब्यूटीफुल सा एस ऑफ वैंड्स चूज किया है। हम लोग चेक कर रहे हैं कि आपकी मैरिज लव होगी या फिर arrange एंड कब तक होगी। Om Sai Ram. King of wands, death and the hierophant. तीन कार्ड्स आए हैं बहुत ही ब्यूटीफुल से। आप में से कई लोग soulmate से डील कर रहे होंगे। टेन ऑफ कप्स का भी है कार्ड है, soulmate से डील कर रहे होंगे, ऐसी पॉसिबिलिटी है। ट्विन फ्लेम जर्नी में भी कुछ लोग हो सकते हैं। कनेक्शन में काफ़ी अप्स एंड डाउन चल रहे हैं, ऐसी पॉसिबिलिटी भी है। मैं बता दूं फ्रेंड्स, अगर आपके बारे में बात की जाए तो आप लोग बहुत एनर्जेटिक हैं, लाइफ में आगे बढ़ने वाले हैं, हिम्मत ना हारने वालों में से एक हैं और जितना मर्जी स्ट्रगल हो जाए आप झेल कर उसको आगे बढ़ने की सक्षमता रखते हैं। आप लोग बहुत बहादुर हैं, ब्रेव हैं, आगे बढ़ने वालों में से हैं और काफ़ी कॉन्फिडेंट हैं लाइफ में। मैरिज की बात की जाए तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप लोगों के love marriage के बहुत अच्छे योग हैं। love marriage के बहुत अच्छे योग हैं, यस आपने सुना एकदम राइट। और अगर आप किसी soulmate से डील कर रहे हैं तो उससे भी मैरिज के अच्छे योग हैं। लेकिन यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम ये है कि मुझे ना ये जो मैरिज है आप लोगों के रिलीजियन में होती हुई दिखाई देती है। अगर कुछ लोगों में ऐसी प्रॉब्लम है कि इंटर रिलीजियन किसी से कनेक्शन है तो ऐसा नहीं है कि उससे नहीं होगी, होने की पॉसिबिलिटी उनके साथ भी रहेगी, लेकिन काफ़ी स्ट्रगल के बाद। तो आपकी मैरिज love marriage होने के अच्छे योग हैं, आपके डिज़ायरेबल पर्सन से आपकी मैरिज हो सकती है एंड आपके रीति रिवाजों ट्रेडिशंस के अकॉर्डिंग मैरिज होगी, फैमिली उसमें इन्वॉल्व होगी, फैमिली की ब्लेसिंग्स होंगी एंड काफ़ी हैप्पीनेस होगी। मैरिज के बाद आपके दो बच्चे हो सकते हैं, आप लाइफ में काफ़ी इंजॉय करेंगे, आगे बढ़ेंगे। आपके पर्सन जो हैं काफ़ी ऑनेस्ट हो सकते हैं, स्पिरिचुअल हो सकते हैं, इमोशनल हो सकते हैं और आप ही की तरह काफ़ी कॉन्फिडेंट और एनर्जेटिक हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर love marriage के योग बहुत अच्छे हैं और अगर आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो love marriage करना ही नहीं चाहते या फिर जो चाहते हैं कि उनकी फैमिली ही उनके लिए रिश्ता ढूंढे, तो हो सकता है कि अगर आपकी फैमिली ने आपका नाम कहीं रजिस्टर कराया है उनकी सोसाइटी में, या फिर होता है ना कि जो सेम कास्ट से मैरिज करवाते हैं, कुछ ऐसी संस्थाएँ होती हैं, मंदिर होते हैं या फिर कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, तो वहाँ से आपके लिए रिश्ता आता हुआ दिखाई देता है और आपकी वेडिंग होती हुई भी दिखाई देती है। आपके पर्सन की बात की जाए तो आपके पर्सन ना बहुत you know आपको हैप्पी रखेंगे, आप लोग काफ़ी खुशी से अपनी ज़िंदगी को स्पेंड करोगे। अब हम चेक कर रहे हैं कि आपकी मैरिज कब तक होगी। फ्रेंड्स, अगर रीडिंग आपसे रेजोनेट कर रही है तो लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर से करना। पोस्टपोनमेंट, आप में से कई लोगों का डिले मैरिज का योग है फ्रेंड्स। हो सकता है आप में से कुछ लोगों की एज काफ़ी ज़्यादा हो गई हो। Courage, stress and four of wands. Four of wands card जो होता है रियूनियन का होता है, twin flames का होता है, soulmate का होता है। ऑलरेडी मैंने बोला कि हो सकता है आप में से कई लोग डील कर रहे हो। तो जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं फ्रेंड्स, उसके सिक्स टू सेवन मंथ्स के बाद आप लोगों की वेडिंग फिक्स हो सकती है। जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं उससे सिक्स टू सेवन मंथ्स के बाद। अगर मंथ्स की बात की जाए तो मंथ्स आप लोगों के लिए फेवरेबल हैं अप्रैल, जुलाई, दिसंबर, नवंबर, सितंबर, फरवरी। ओके, ये मंथ्स में आपकी शादी फिक्स हो सकती है या फाइनली शादी हो सकती है। तो ये थी फ्रेंड्स रीडिंग जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज किया। कॉन्ग्रेचुलेशंस। अगर आपसे रेजोनेट की हो, आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर से करें। Thank you so much for watching. Have a good day. Hey friends, welcome pile number three जिन्होंने ब्यूटीफुल सा टेन ऑफ कप्स चूज किया है। मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ मैरिज का सपना आप काफ़ी टाइम से मन में लेके बैठे हैं कि आपकी शादी हो, घर गृहस्थी हो, बच्चे हों, हैप्पी फैमिली हो, और आप काफ़ी टाइम से ट्राई भी कर रहे हैं। हम लोग चेक करेंगे आपकी love marriage होगी या arrange marriage. Om Sai Ram. The moon, the emperor and page of swords. Friends, आप लोगों की जिन्होंने भी ये टेन ऑफ कप्स का चूज कार्ड चूज किया है, arrange marriage की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। arrange marriage की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। हो सकता है आपके मदर या आपके फादर आपके लिए रिश्ता चूज़ करें और वहाँ पर आपकी वेडिंग हो, ठीक है। love marriage भी आप में से कई लोगों की पॉसिबल है, लेकिन love marriage उन्हीं की पॉसिबल हो पाएगी जो बहुत स्ट्रगल से निकलने के बाद भी हार नहीं मानेंगे और एफर्ट्स लगाते रहेंगे। फाइनली पॉसिबिलिटी है कि love marriage हो जाए, क्योंकि कई लोगों के लिए मुझे दिख रहा है कि हो सकता है कि आपकी फैमिली ना love marriage के अगेंस्ट हो, इंटरकास्ट हो, इंटर रिलीजियन हो, आप जिनको पसंद करके बैठे हो और फैमिली ईजिली नहीं मान रही। तो वेडिंग ऐसा नहीं है कि उनसे बिल्कुल नहीं हो सकती है, लेकिन होता है ना कि एक हद से ज़्यादा वाला स्ट्रगल होगा, आफ्टर डैट थिंग्स आपके फेवर में हो सकती हैं। लेकिन अगर arrange marriage की बात की जाए तो arrange marriage के योग काफ़ी अच्छे हैं। आपके मदर की साइड से, आपके फादर की साइड से आपके लिए कोई रिश्ता आ सकता है जहां आपकी वेडिंग फिक्स हो सकती है और आपकी बहुत जल्दी शादी हो सकती है। अगर आपके फ्यूचर स्पाउस की बात की जाए तो आपके फ्यूचर स्पाउस काफ़ी रिस्पॉन्सिबल होंगे, मैच्योर होंगे, ऑनेस्ट होंगे, लाइफ में काफ़ी कुछ स्ट्रगल देखा होगा उन्होंने और काफ़ी अंडरस्टैंडिंग नेचर के होंगे। उनके साथ आपकी काफ़ी अच्छी बनेगी और लाइफ जो है काफ़ी स्मूथ चलेगी। अब हम चेक कर रहे हैं फ्रेंड्स कि आपकी वेडिंग होगी कब, टाइम फ्रेम क्या है। Om Sai Ram. Totality, experiencing, trust and है हमारा टर्निंग इन। ओके फ्रेंड्स, तो जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं ना, आफ्टर फोर टू फाइव मंथ्स आपकी वेडिंग फिक्स हो सकती है इस पर्सन के साथ, ठीक है। अ, अगर मैं फेवरेबल आपके लिए मंथ्स बताऊं तो जुलाई फेवरेबल है, मार्च फेवरेबल है, अप्रैल फेवरेबल है, सितंबर फेवरेबल है और नवंबर फेवरेबल है, जब आपकी थिंग्स बेटर हो सकती हैं और इस कनेक्शन में आगे बढ़ सकती हैं। तो ये थी फ्रेंड्स आप लोगों के लिए रीडिंग। होप आप लोगों को पसंद आई होगी, रेजोनेट की होगी। अगर की है तो please do like, share and comment. Thank you so much for watching. Hey friends, welcome. जिन्होंने द लवर्स का कार्ड चूज़ किया है, आप में से कई लोग soulmate एंड कुछ लोग twin flames हो सकते हैं। आप लोग बहुत लविंग हैं, केयरिंग हैं, ऑनेस्ट हैं, डिवाइन में काफ़ी ट्रस्ट रखते हैं और इस रिश्ते में रीयूनियन और मैरिज का बहुत टाइम से वेट कर रहे हैं। हम चेक कर रहे हैं कि आपकी love marriage होगी या arrange. ओ माय गुडनेस, क्या कोइंसिडेंस कहूँ या क्या आपके लिए डिवाइन की ब्लेसिंग्स कहूँ, दो दो लवर्स हैं यहाँ पर। तो ऐसे में you know love marriage के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, फ्रैंकली ये कहूँगी love marriage के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन हार्ड वर्क और स्ट्रगल बहुत रहेगा। ईजिली चीज़ें आपके फेवर में नहीं होंगी। फैमिली इन्फ्लुएंस भी हो सकता है, हो सकता है आपके फैमिली में मदर या आपके फादर या आपके पर्सन के मदर फादर ना माने, ऐसी पॉसिबिलिटी रहेगी। love marriage के काफ़ी अच्छे योग हैं फ्रेंड्स, लेकिन हार्ड वर्क और स्ट्रगल बहुत रहेगा। आपके पर्सन के बारे में बात की जाए तो ये काफ़ी इमोशनल होंगे, सेंसिटिव होंगे, काफ़ी रिस्पॉन्सिबल होंगे, मैच्योर होंगे, हार्ड वर्किंग होंगे एंड बातचीत करने में काफ़ी हाजिर जवाब होंगे फ्रेंड्स एंड काफ़ी लविंग होंगे, अंडरस्टैंडिंग होंगे, आपके ऊपर काफ़ी ट्रस्ट रखते होंगे और आप दोनों की कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी होगी। आप लोगों की जो मैरिज है स्ट्रगल के बाद होगी, लेकिन डिवाइन की ब्लेसिंग्स के साथ होगी। आफ्टर डेट आप दोनों एक दूसरे को अंडरस्टैंड करोगे, एक दूसरे को समझोगे, एक दूसरे को सपोर्ट करके लाइफ में आगे बढ़ोगे, जिससे कि you know आपकी जोड़ी युगों युगों तक जानी जाएगी कि आप दोनों एक परफेक्ट कपल थे कभी या परफेक्ट कपल हो अभी, ठीक है? ऐसी वाइब्रेशंस हैं। तो ये थी आपकी रीडिंग। love marriage के बहुत अच्छे योग हैं और अगर आपकी लाइफ में कोई नहीं है तो बहुत जल्दी कोई आने वाला है। मैच्योरिटी का कार्ड है। मैरिज कब होगी, पहला ही कार्ड मैच्योरिटी का आया है। तो मैं आपको बता दूं कि नेक्स्ट जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हो ना, थ्री टू फोर मंथ्स के बाद अगर आप अभी तक अपने स्पाउस को नहीं मिले हो या किसी ऐसे पर्सन को नहीं जानते जिनसे आपको लव है या मैरिज हो सकती है, तो next three to four months के बाद जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हो, आपका इन पर्सन के साथ आमना सामना हो सकता है और आपको पता लग सकता है कि ये पर्सन आपके soulmate हैं और इनके साथ आपको मैरिज करनी है, ठीक है। आ, तो थ्री टू फोर मंथ्स के बाद आपको ये पर्सन मिल सकते हैं और जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हो नेक्स्ट एट मंथ्स के बाद आपकी वेडिंग फिक्स हो सकती है इन पर्सन के साथ। अगर फेवरेबल मैं आपको मंथ्स बताऊं तो जुलाई फेवरेबल है, मार्च अप्रैल फेवरेबल है, मई जून फेवरेबल है, जनवरी फरवरी मार्च फेवरेबल है एंड नवंबर सितंबर और दिसंबर दिसंबर फेवरेबल है जब आपकी मैरिज हो सकती है, ठीक है। तो ये थी फ्रेंड्स आप लोगों के लिए reading. Thank you so much for watching. If you like, don't forget to thumbs up and share this in your group. Bye for now, have a good day, take care.